हेलो दोस्तो वेलकम बेक माई यूटूब चैनल जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि रेलवे स्टेशन का नाम पीले रंग के बोड पर लिखा जाता है आखिर दोस्तो रेलवे स्टेशन का नाम पीले रंग के बोड पर क्यों लिखा जाता है क्या आप लोग जानते हैं तो चलिए आईए जानते हैं इसके बारे में उससे पहले दोस्तों फिलीस आप लोग इस वीडियो को लाइक करके हमारे यूटूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और फिलीस आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूत देखिएगा एलो दोस्तों जैसा कि आप लोग मेरा पीछे देख सकते हैं कि पीले रंग के बोड पर काले रंग से स्टेशन का नाम लिखा गया है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत में पूरे रेलवे स्टेशन में पीले रंग के बोड पर ही काले रंग से नाम लिखा जाता है जो दोस्तों जैसा कि कोई भी ट्रेन यहां पीस रेलवे स्टेशन में आएगी तो उसे दूर से ही यह बोड दिख जाएगा कि पीले रंग कि पीले रंग के बोड में उल्ड मेरा है काले रंग से रैल्वे स्टेशन का नाम लिखा की को वड़न इस रैलяж day करके दूर से ही देख लिते हैं ताकि उन्हें पता चल जाए कि रेलवे स्टेशन आने वाला है देख सकते दोस्तों यह पीले रंग के बोड में ताले रंग से रेलवे स्टेशन का नाम लिखा गया है दोस्तों देखिये आफ लोग दोस्तों, जयसा की आप लोग देख सकते हैं की मेरे पीछे करीब एक केलो मीटर पीछे यह पीले रंग के बोड रेलफिंटर है वो लोको पाइलेट को दिख जाता है और इस पीले रंग के बोर्ड में काले रंग से ही पूरे भारत में रेलवे स्टेशन का नाम लिखा जाता है और ये बहुत दूर से ही नजर आज जाता है इसलिए इसे पीले रंग के बोर्ड पर ही लिखा जाता है तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो फिली से आप लोग इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। हेलो दोस्तों जैसा कि आप लोग मेरा पीछे देख सकते हैं पीले रंग के बोर्ड मेरे काले रंग से रेलवे स्टेशन का नाम लिखा गया है। दोस्तों देखें कि कि पिले रंग के पीले मेरा का बॉर्ड मेरा आता है। और इसलिए पीले रंग के बोर्ड पर काले रंग से रेल भी स्टेशन का नाम लिखा जाता है। तो दोस्तों प्लीस आप लोग इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें।